मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव इस साल के अंत में होने हैं। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही पार्टियों ने चुनाव की तैयारियाँ तेज कर दी है। दल बदल का खेल भी शुरू हो गया है। पहले कांग्रेस के नेता बीजेपी में जा रहे थे तो अब चुनाव के करीब आते ही खेल पलट गया। अब बीजेपी से नेता कांग्रेस में आ रहे हैं। आज बीजेपी को कांग्रेस ने एक और बड़ा झटका दिया। झटका कांग्रेस से बीजेपी में गए ज्योतिरादित्य सिंधिया को भी लगा है। क्या है खबर, देखिए इस रिपोर्ट में। मध्य प्रदेश में चार महीने बाद चुनाव होने हैं और चुनाव से पहले दरबदल का खेल शुरू हो चुका है। कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह तो पहले से ही दावा कर रहे थे कि चुनाव जैसे जैसे करीब आएगा, बीजेपी छोड़ने वालों की लाइन लग जाएगी, लेकिन कांग्रेस में किसे शामिल करना है इसका फैसला बहुत सोच समझ कर लिया जाएगा और दिग्विजय की बात सही साबित होती दिख रही है। लगातार बीजेपी नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, अधिकांश कांग्रेस में आ रहे हैं। इस बार जिन नेता ने बीजेपी छोड़ी है वो ज्योतिरादित्य सिंधिया के बेहद खास माने जाते हैं। सिंधिया के करीबी शिवपुरी के बैजनाथ यादव ने आज बीजेपी छोड़कर कांग्रेस की सदस्यता ले ली। यादव तीन साल पहले सिंधिया के साथ बीजेपी में चले गए थे और बैजनाथ यादव कांग्रेस में वापसी को घर वापसी कह रहे हैं। यादव ने कहा है कि कांग्रेस से गए नेताओं को बीजेपी में अछूत समझा जा रहा है। बैजनाथ सिंह शिवपुरी जिला कांग्रेस के अध्यक्ष रह चुके हैं। उनका कोलारस में अच्छा दबदबा माना जाता है। बैजनाथ के कांग्रेस में वापस जाने से बीजेपी को तो बड़ा झटका लगा ही है, साथ ही ज्योतिरादित्य सिंधिया की भी मुश्किलें इससे बढ़ सकती हैं, क्योंकि इस बार सिंधिया गुना शिवपुरी सीट से लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी में है और इनके करीबी के कांग्रेस में चले जाने से सिर्फ विधानसभा ही नहीं बल्कि लोकसभा चुनाव में भी बीजेपी और सिंधिया को बड़ा नुकसान हो सकता है। बैजनाथ को प्रदेश कांग्रेस कार्यालय में पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष कमलनाथ ने कांग्रेस की सदस्यता दिलाई। इस दौरान बैजनाथ ने अपनी ताकत भी दिखाई और करीब 400 गाड़ियों का काफिला लेकर वो कोलारस से भोपाल पहुंचे। DB Live की रिपोर्ट।